सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर वो कौन से सबसे बेस्ट courses हैं जिनके अंदर आपकी campus प्लेसमेंट लगने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। अब मैं जब बोल रहा हूँ कि यार ये बेस्ट courses, तो इसका मतलब ये नहीं कि भाई ये बेस्ट courses है। बेस्ट का मतलब ये कि मैं प्लेसमेंट के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ कि यार campus प्लेसमेंट दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर आपको लेनी है तो ये वाले जो courses होंगे वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सही हो सकते हैं। लेकिन courses भाई सारे ही बढ़िया होते हैं, चाहे आप कोई भी कोर्स कर रहे हो, चाहे आप आ, चलो कोर्स कोर्स का नाम नहीं लेते हैं, लेकिन आप हाँ, अगर आप कोई भी कोर्स कर रहे हो सारे ही courses बढ़िया होते हैं। बात मैं पर्सपेक्टिव की कर रहा हूँ कि भाई मैं campus प्लेसमेंट पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ कि अगर आपके पास ये वाले courses होंगे तो DU में campus प्लेसमेंट आपके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे कि आपको campus प्लेसमेंट मिल जाए। बाकी अगर आप कोई कोर्स कर रहे हो तो हो सकता है ऑफ campus प्लेसमेंट आपको मिल जाए, या फिर आप जिस फील्ड के अंदर जाना चाहते हो उस फील्ड के अंदर आप बाहर से जा सको। लेकिन campus प्लेसमेंट्स के लिए कुछ चार पाँच courses हैं मैं आपको बताऊंगा। वीडियो शुरू करने से पहले छोटी जानकारी और आप सुन लीजिए कि अगर आप preparation करना चाहते हैं भाई दिल्ली यूनिवर्सिटी के CUET के लिए, आप BA, BSc, BCom, BBA, BMS कुछ भी आप करना चाहते हो DU से, तो हम लोग कंप्लीट preparation आपकी करवाते हैं। और सिर्फ DU नहीं बल्कि मान लीजिए आप BBA, BMS, IPM किसी दूसरी यूनिवर्सिटी से करना चाहते हो, christ है, Symbiosis है, नारसे मुंजे है, Xavier's है, आई आई एम्स हो गए, IPMAT, JIPMAT entrance आपको देने हैं, IPU हो गया, तो हम लोग कंप्लीट preparation आपकी उन यूनिवर्सिटीज़ के लिए भी करवाते हैं। आपको सिर्फ एक WhatsApp पर हेलो सेंड करना है और आप आज से अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। हम लोग आपको WhatsApp पर demo lecture सेंड कर देंगे, डेमो देख लो, डेमो देखने का भाई कोई पैसा नहीं लगने वाला है, आराम से डेमो देखो, टीचर्स कैसा पढ़ा रहे हैं, फैकल्टी कैसा पढ़ा रही है, और अगर आपको हर चीज़ सही लगे सिर्फ और सिर्फ तभी आप एनरोल करना, तभी आप अपनी तैयारी जो है वो आप शुरू करना, राइट। WhatsApp पर आप सिर्फ एक हेलो सेंड कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं हमारे आज के टॉपिक की कि कौन कौन से वो courses हैं। अब देखिए दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर या फिर कोई भी यूनिवर्सिटी है उनके अंदर किस तरह की कंपनीज आती है। वहाँ पर कॉर्पोरेट आता है, कॉर्पोरेट के अंदर भाई किसी को डेटा साइंटिस्ट चाहिए होते हैं जो डेटा पर काम कर सके, तो डेटा साइंटिस्ट जो होते हैं, डेटा एनालिटिक्स जो एक जो प्रोफाइल होती है उसके अंदर किस तरह के स्टूडेंट जाते हैं, उसके अंदर बेसिकली जाते हैं भाई मैथमेटिक्स ऑनर्स अगर आप कर रहे हैं तो वहाँ पे स्टूडेंट जा सकते हैं, या फिर मान लीजिए कोई आईटी की फर्म आ रही है तो आईटी की फर्म जो है वो किस तरह के स्टूडेंट्स को लेगी, वो उन स्टूडेंट्स को लेगी जो मान लीजिए कंप्यूटर साइंस ऑनर्स कर रहे हैं, तो बीएससी कंप्यूटर साइंस अगर आप कर रहे हो तो वहाँ पर बीएससी कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट भी जा सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए कोई भी कंसल्टिंग फर्म आ रही है तो उसके अंदर भी भाई देखो बीकॉम ऑनर्स हो गया या फिर इकोनॉमिक्स ऑनर्स हो गया, राइट। तो इस तरह के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो जाते हैं। मतलब बीकॉम ऑनर्स की अगर बात करूँ तो मतलब बीकॉम प्रोग्राम की बात समझ सकते हैं, बीकॉम ऑनर्स बीकॉम प्रोग्राम एक ही चीज़ बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो वो courses हो गए, इकोनॉमिक्स ऑनर्स हो गया, तो वहाँ पर उस तरह के स्टूडेंट चले जाते हैं। और मान लीजिए इसके अलावा एक दो अगर मैं courses की और बात करूँ तो जिस तरह से कंसल्टिंग होती है उसी के अंदर भाई इंग्लिश ऑनर्स वगैरह के स्टूडेंट भी चले जाते हैं, क्योंकि लैंग्वेज का भी जो होता है भाई काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है इंग्लिश लैंग्वेज की भी, तो इंग्लिश ऑनर्स के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो भी अपनी campus प्लेसमेंट जो है वो ले सकते हैं ना। तो ये मैंने आपको कुछ courses बताए हैं जिनको campus प्लेसमेंट दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर काफ़ी आसानी से मिल सकती है। लेकिन मान लीजिए अगर आप केमिस्ट्री ऑनर्स कर रहे हो, है ना, या फिर मान लीजिए आप बोटनी ऑनर्स कर रहे हो, जूलॉजी ऑनर्स कर रहे हो, या फिर मान लीजिए भाई आप आर्ट्स का हिस्ट्री ऑनर्स, ज्योग्राफी ऑनर्स कर रहे हो, तो इस तरह की कोई भी कंपनी नहीं आएगी जो आपको ये बोलेगी कि भाई मुझे हिस्ट्री ऑनर्स वाले बच्चे चाहिए या फिर मुझे भाई बोटनी ऑनर्स के स्टूडेंट चाहिए। तो इस तरह की कोई भी कंपनी DU के अंदर नहीं आती है, तो DU का मतलब कहीं पर भी नहीं आती होगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भाई ये वाले courses अच्छे नहीं है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ campus प्लेसमेंट के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूँ। ग्रेजुएशन आप कर लो, आप ऑफ campus प्लेसमेंट लेने के लिए चले जाओ इस तरह की फर्म्स के अंदर, जिस तरह की फर्म्स की आपको ज़रूरत होती है, तो आप डेफिनेटली वहाँ पे आप जॉब्स ले सकते हैं, है ना। अब मान लीजिए जैसे भाई कोई लैंग्वेज या फिर कोई लैंग्वेज की लिटरेचर कोई स्टूडेंट पढ़ाई कर रहा है, है ना, या फिर कोई हिस्ट्री ऑनर्स कर रहा है, या फिर कोई दूसरा कोर्स कर रहा है। कोई बच्चा होता है मान लीजिए जिसको मीडिया की फील्ड के अंदर जाना है, जिसको भाई मान लीजिए न्यूज़ चैनल्स के अंदर जाना है, तो कंपनीज इस तरह की बहुत ही रेयर आती है, बहुत ही रेयर, लेकिन वो ऑफ campus ट्राई कर सकता है और वो उन न्यूज़ एजेंसीज के अंदर जा सकता है भाई, ऑफ campus यानी कि campus के अंदर नहीं बल्कि campus के बाहर ग्रेजुएशन के बाद वो जॉब ले सकता है, है ना। तो ये भी एक ऑप्शन होता है उन स्टूडेंट्स के लिए ऑफ campus प्लेसमेंट्स का। लेकिन ऑन campus प्लेसमेंट जो है वो तो कुछ इसी तरह की कंपनीज आती है जिनको भाई बीकॉम ऑनर्स हो गया, जिनको इकोनॉमिक्स ऑनर्स है, बीकॉम ऑनर्स बीकॉम प्रोग्राम एक ही चीज़ है, मतलब एक ही चीज़ नहीं, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ दोनों की। बीकॉम ऑनर्स है, इकोनॉमिक्स ऑनर्स है, मैथमेटिक्स ऑनर्स है, कंप्यूटर साइंस ऑनर्स है, है ना। ये जो courses हैं इनके स्टूडेंट्स के काफ़ी ज़्यादा चांसेस वहाँ पर होते हैं। इंग्लिश ऑनर्स भी हो गया, तो ये काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं इनके लिए। इसके अलावा मान लीजिए आप दिल्ली यूनिवर्सिटी से BBA कर रहे हो भाई, आप BMS कर रहे हो, बीबीई कर रहे हो, तो ये मैनेजमेंट के जो courses हैं इनके अंदर भी आपको प्लेसमेंट के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। मान लीजिए आप शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर पढ़ाई कर रहे हो भाई, हाईएस्ट प्लेसमेंट ट्वेंटी एलपीए की भी वहाँ पर, तो शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर BBA BMS आप कर रहे हो। इसके अलावा केशव महाविद्यालय, दीनदयाल उपाध्याय BMS वहाँ से आप कर रहे हो, तो BBA BMS के भी काफ़ी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ DU के अंदर होती है। बाकी courses के अंदर अगेन वही चीज़ है कि आपको ऑफ campus प्लेसमेंट जो है वही आपको लेनी पड़ेगी, है ना। और बहुत सारी कंपनीज होती हैं जो लिख देती है कि भाई जितने भी स्टूडेंट्स हैं सभी के सभी अप्लाई कर सकते हैं। और मान लीजिए आप किसी भी कोर्स से अप्लाई तो आप कर ही सकते हो, लेकिन जब आपका सीवी रेज्यूमे वो लोग देखते हैं कि आप किस कोर्स का स्टूडेंट है, तो देखते हैं कि अच्छा ये तो लिटरेचर का स्टूडेंट है, या फिर देखते हैं ये तो हिस्ट्री का स्टूडेंट है, या फिर ये तो बोटनी जूलॉजी कर रहा है, तो वो देखते हैं यार हमारी कंपनी के अकॉर्डिंग ये जो courses हैं ये वहाँ पे SET नहीं बैठे, तो उनके जो सीवी रेज्यूमे देखने देखते हैं वहीं पे उनको शॉर्टलिस्ट नहीं करते हैं। और जो मान लीजिए बीकॉम ऑनर्स इकोनॉमिक्स होना, तो उनके जो रेज्यूमेज होते हैं उनको तुरंत ही शॉर्टलिस्ट कर लिया जाता है कि भाई हाँ कोर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा सही है, है ना। तो ये भी एक चीज़ होती है। कुछ कंपनीज होती है जो स्पेसिफिकली लिख ही देती है कि भाई मुझे इकोनॉमिक्स ऑनर्स के ही स्टूडेंट चाहिए, दूसरे कोर्स के स्टूडेंट चाहिए ही नहीं है, तो वहाँ पे तो आप अप्लाई भी नहीं कर सकते हो, है ना। और जहाँ पे अप्लाई भी करोगे तो आपका कोर्स सबसे पहले वो देख ही लेते हैं कि आपका कोर्स कौन सा है, तो शॉर्टलिस्ट होने के चांसेस जो होते हैं वहाँ पे भी काफ़ी कम आपके हो जाते हैं। तो DU के अंदर कुछ इसी तरह से है, बाकी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी मुझे उम्मीद है पूरी कि भाई इसी तरह से होता होगा, क्योंकि यही कुछ courses हैं जो जॉब ओरिएंटेड courses होते हैं ऑन campus प्लेसमेंट। बार बार बोल रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है मैं दूसरे courses को बिल्कुल भी आ, ये कर रहा हूँ कि यार ये अच्छे courses नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सभी courses बढ़िया हैं, जो भी आप करना चाहते हो अपनी लाइफ के अंदर वो कोर्स आपको करना चाहिए। बस मैं campus प्लेसमेंट्स के पर्सपेक्टिव से वीडियो बना रहा हूँ, राइट।
सो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सही रही होगी और uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा। और अगर आपको preparation करनी है भाई अपनी CUET की, तो WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप अपनी तैयारी आज से ही शुरू कर सकते हो। ENTRANCE एग्जाम्स के लिए चाहे आपको B A, B S C, B com, B B A, B S, जो भी कोर्स आपको करना है, आप अपनी तैयारी आज से ही कर सकते हैं। और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो हमारे लास्ट ईयर पढ़े थे, तो वो स्टूडेंट आज के टाइम पर भाई हिंदू कॉलेज के अंदर भी है, हंसराज कॉलेज के अंदर भी है, लेडी श्रीराम में भी है, मिरांडा में भी है। तो जितने भी टॉप कॉलेज हैं वहाँ पर हमारे स्टूडेंट्स जो है आज के टाइम पर पढ़ाई कर रहे हैं, इंक्लूडिंग के एम सी भी। तो आप भी कर सकते हैं, WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।